जो भस्ट चार समाप्त करके पुरे चत्रा जीले में जो निम्गाव पंचायत का अस्तित्व है उसे जारखन राज के अस्तर पे ले जाना है जारखन में हो रहे तुरी अस्तरिया पंचायत चुनाओ को लेकर लोगों में उत्सुता लगातार बढ़ रही है चत्रा जीले के पत्रगड़ा पंचायत में चोथे चरण में होने वाले पंचायत चुनाओ को लेकर यहां गहमा गहमी तेज हो गई है पतलगटा परखंड के नोनगाव पंचायत के निवर्तमान मुख्या 37 कुमार की धर्म पतनी पिंकी कुमारी नोनगाव पंचायत से मुख्या पद के लिए दावेदारी की है वे परखंड कारियाले अपने समर्थकों के साथ पहुंची और निर्वाची पदाधेकारी सलमान जफर फिजरी के समझ से नामांकन परपत्र दाखिल गिये पंचायत की मुख्या सिट इस बार अनारक्षित महिला के लिए रिजर्व है ऐसे में निवर्तमान मुख्या की धर्म पत्नी पिंकी कुमारी ने यहां दावेदारी की और नामांकन कराया उन्होंने विवाकी से कहा कि भ्रहष्टाचार के मुद्दे पर वे इस बार भी चुन में पहले महिलाओं को पंचायती राज में सो परसेंटेज योगदान देनी के लिए उन्हें आगे लाओंगी और ताकि वो खुद कंदों से कंदे मिला के पुरूश्यों के बराबर भागेदार रही है और मुख्या रहे हैं पांट साल दो सान एक्सेंशन भी मिला हम लोग हम लोगों ने विकास का कारिय किया है और लोगों के बिर्धा पेंसान, अवास, खुवाई, सही त्रिक्से को काम PCC अगरा का निर्मान करवाया इस बार का चुनावी मुद्दा मुख्य रूप से है कि जो लोग कुछ बंचीत रह गये हैं उन लोगों को पूरा करना है कु इसी भी हालत में लोगों को अच्छे से पान सोर्सेज का हम विवस्था करना चाहेंगे मैं तमाम जमताओं से अपील करता हूं कि एक बर पुना हम पर विश्वाश जाता हैं इस बर तो हमें नहीं हमारी धर्म पतनी पिंकी कुमारी खड़ी है इस शुनावी मैदान में उन में किस परगार से विकास की लहर दोड़ती है